Friends, welcome to my channel Nupur YumTum. आज मैं आपके साथ शेयर करूंगी खट्टी मीठी चटनी जो मैंने खजूर और इमली से बनाई है। चलिए स्टार्ट करते हैं बनाना। यहाँ पे मैंने 200 ग्राम इमली ली है, बिना बीज वाली इमली लीजिएगा, उससे आसानी होगी, मार्केट में आसानी से मिल जाती हैं। 20-25 खजूर लिए हैं। यहाँ पे मैंने इनको गर्म पानी में दो ढाई घंटे के लिए भिगो के रख दिया है। इसको मैं दो ढाई घंटे के लिए भिगो के रखूँगी, ये बहुत अच्छे सॉफ्ट हो जाएगी। बस याद रखिएगा और एक बार चेक भी कर लीजिएगा कोई बीज ना हो। फिर मैंने इसको मिक्सर जार में ट्रांसफ़र कर लिया है। फिर इसको मैं पीस लूँगी, ये आसानी से पिस जाएगा, दो ढाई घंटे में बहुत अच्छे सॉफ्ट हो जाता है। फिर छन्नी में मैं इसको, आप छन्नी में इसको ले लेंगे और छन्नी में इसको थोड़ा थोड़ा पानी डाल के इसको अच्छे से छान लेंगे। आप थोड़ा बड़ा बर्तन लीजिएगा, मेरा छोटा रह गया था। और इसमें याद रखिएगा आप हाथ से करेंगे तो जल्दी हो जाएगा। आप थोड़ा थोड़ा पानी ऐड करते डाल डालते जाइए और इसको अच्छे से छानते जाइए। जो बाद की छनस है वो एंड में रह जाएगी। अगर आपको मेरी रेसिपी अच्छी लग रही हो तो इसको ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। इसको मैंने देखिए आप आराम से, ये बहुत ही जल्दी बनती है, आप बाद में कुछ भी काम कर सकते हैं साइड बाय साइड। ये बहुत ही जल्दी बन के तैयार हो जाती हैं और इसको हम काफ़ी टाइम के लिए स्टोर करके रख सकते हैं फ्रिज में। अभी ऐसा पेस्ट हो गया, मैंने इसको पैन में ट्रांसफ़र कर लिया है। फिर इसको मैं अच्छे से पका लूँगी। अगर आप लोग मेरे चैनल से नहीं जुड़े हैं तो प्लीज़ जल्दी से इसको सब्सक्राइब करें। अब मैं इसको अच्छे से पका लूँगी, मीडियम फ्लेम पे चलाते चलाते पका लूँगी। फिर इसमें मैं गुड़ ऐड करूँगी। ये बहुत ही आसान है, गुड़ को ऐड करके जब आप छोड़ दें, फिर जब ये पिघल जाए, फिर थोड़ा गुड़ और ऐड किया है, आप टेस्ट कर लें, खट्टा मीठा टेस्ट आना चाहिए। फिर इसमें मैं थोड़ा सा Kala namak ऐड करूँगी, थोड़ी सी लाल मिर्च ऐड करूँगी, लाल मिर्च का पाउडर ऐड करूँगी, थोड़ा सा नमक ऐड करूँगी। आप बाद में सब चीज़ें टेस्ट कर लीजिएगा। और ये सब चीज़ें मिक्स करने के बाद इसमें मैं थोड़ा सा Bhuna hua jeera ऐड करूँगी, बहुत ही अच्छा फ्लेवर आता है इसका। फिर इसी दौरान मैं इसमें खजूर को मैंने छोटे छोटे पीस में काट लिया था, वो ऐड कर दूँगी। हम इसको कई रेसिपीज़ में यूज़ कर सकते हैं, चाट में, किसी में भी, बहुत ही टेस्टी लगती है। कुछ Kishmish ऐड कर दी और मैंने यहाँ पे एक चम्मच करीब Kharbuje की giri ऐड करी। इसको मैंने डेढ़ दो चम्मच के करीब पानी लेके उसमें भून लिया था। बहुत जल्दी आसानी से भून जाती है, एक बार आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा मेरा ये तरीका। अगर आपकी ये गाढ़ी हो जाती है तो इसमें गर्म पानी डाल के इसको पतला कर सकते हैं, कोई टेंशन की बात नहीं है। अगर जो लोग मेरी वीडियो देख रहे हैं उसके लिए thank you.